Mission Shikshan Samvad, दैनिक नैतिक प्रभात, दिनांक 5 अगस्त वर्ष 2024, दिन सोमवार। बाल कहानी सच्चा दोस्त। तो आइए सुनते हैं आज की बाल कहानी सच्चा दोस्त। मोनू छोटे से गांव में अपने परिवार के साथ रहता था। वह रोज जंगल में घूमने जाता था। एक दिन मोनू हमेशा की तरह जंगल में घूमने जा रहा था। तभी उसे झाड़ियों में खड़खड़ की आवाज़ सुनाई दी। उसने इधर-उधर देखा, उसे कुछ दिखाई नहीं दिया। उसे बहुत डर लगने लगा। वह आगे को बढ़ गया। तभी सामने उसे बाघ दिखाई दिया। मोनू डर गया क्योंकि बाघ उसकी तरफ आ रहा था। वह डर कर भागने लगा। आगे आगे मोनू, पीछे पीछे बाघ। दौड़ते दौड़ते मोनू थक गया। बाघ ने मोनू से कहा, डरो नहीं, मैं तुम्हें कुछ नहीं करूंगा। सब लोग मुझे देखते ही भाग जाते हैं। मैं जंगल में अकेला रहता हूँ। मेरा कोई दोस्त नहीं है। क्या तुम मेरे दोस्त बनोगे? मोनू को समझ में नहीं आ रहा था कि मैं क्या करूं। वह बहुत डरा हुआ था। बाघ वहीं खड़ा रहा। उसने मोनू से कहा, ठीक है, अगर तुम भी मेरे दोस्त नहीं बनना चाहते हो तो कोई बात नहीं। बाघ बहुत उदास हो गया और कहने लगा, क्या मैं किसी की दोस्ती के काबिल नहीं हूँ? उसकी आंखों में आंसू आ गए। बाघ को रोते देखकर मोनू ने कहा, ठीक है, मैं तुम्हारा दोस्त बनने को तैयार हूँ। मैं कल से शाम को रोज तुमसे मिलने आऊँगा। अब रोज मोनू शाम को बाघ से मिलने जाता था। उस दिन से मोनू और बाघ अच्छे दोस्त बन गए। संस्कार संदेश, चाहे जानवर हो या इंसान, जो विकट परिस्थितियों में साथ देते हैं वही अच्छे दोस्त होते हैं। आज की बाल कहानी की लेखिका हैं दमयंती राणा, सहायक अध्यापिका, राजकीय उच्च प्राथमिक विद्यालय ईड़ा बधाड़ी, कर्णप्रयाग, चमोली, उत्तराखंड। कहानी वाचक नीलम भदौरिया, कंपोजिट विद्यालय पहरवापुर, विकास खंड मलवा, जनपद फतेहपुर, उत्तर प्रदेश। संकलन टीम Mission Shikshan Samvad, नैतिक प्रभात। तो बच्चों, आज की बाल कहानी आपको कैसी लगी? कमेंट बॉक्स पर लिखना मत भूलिएगा और कहानी को सुनकर लाइक जरूर कीजिएगा। कल फिर मिलेंगे एक नई कहानी के साथ। कहानी सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।